हेलो फ्रेंड्स, मेरा नहीं है नीशा और आज मैं आप लोगों से बात करने वाली हूँ कि बरसाद के मौसम में बच्चों के कपड़े आसानी से कैसे सुखाएं जैसा कि आप सब जानते हैं कि बारिश का मौसम स्टार्ट हो चुका है और इस टाइम पे हम लोगों के लिए से सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है वह होती है कपड़े सुखाने को रिलेटेड जिसमें हमें सबसे ज़रा टेंशन इस बात की होती है कि हमारे बच्चों के अगर जाला देर तक कपड़े रहे जाते हैं तो उनमें फंगस इकठी हो जाती है इस जिसकी वज़ेसे बहुत जादा इंफेक्शन फैल सकते हैं आज मैं कुछ ऐसे दस ट्रिक्स के बारे में आपके भी बात करूंगी जिससे आपके अपने बच्चों के कपड़े आसानी से सुखा सकते हैं मेरा पहला ट्रिक है वह हैं तो अपने बच्चों की कपड के जबी भी सुखाते हैं तो उन्हें हैं थीक लगता है दूसरी चीज यहांगर में सुखाने से कपड़ों में से हवा आरपार होती रहती जिसकी वज़ा से कपड़ जल्दी सुखते और उनमें मोश्यर नहीं रह जाता दूसरी जो चीज है वो है अगर आपके घर में वाशिंग मशीन है तो आप वाशिंग मशीन में कपड़े दोने के बाल ड्रायर को दो बार चला दीजिए जिससे कपड़े आसानी से और जल्दी सुख जाएंगा इसका मोश्यर भी कम हो जाएगा तीसा चीज है कि आप अपने एक कमरे के कोने में धूब जला के रख सकते हैं जिसकी वज़े से आपके बच्चों के जो कपड़े हैं उनमें स्मेल नहीं आती क्योंकि बरसात के टाइम पर जाला दर हम देखते हैं कि हमारे कपड़ों में स्मेल आने लग जाती है और वो बैश्ट रहता है कि अगर हम धूब जला के कोने में रख दें दूब जलाने से बच्चों के कपड़ों के पास ना जला है थोड़ा दूर पे जला है उससे ज्यादा कोई कपड़ों पे इफेक्ट नहीं आता ना ही बच्चों कोई उससे इंफेक्शन हो सकता है तीस तरी च तो अगर हां हम थे पॉइंट पे धूब जलाने के बच्चों के कपड़ों किसे दूर आप धूब जला के कोणी में रख सकते हैं दूसरा एक रहता है कि आप बच्चों के कपड़े में जब धो रहे हैं उस टाइम पे 1-2 टेबल स्पून सिर्का डाल दीजिए उससे क्या कि बच्चों के कपड़ों में स्मेल निचाएंगी और अलग से डिटर्जंट भी आते हैं अच्छे अफ्राग्रेंस् ौन֯ को इतना फ्रेगरस नहीं देना चाहिए वी आप यूस कर सकते हैं वह काफी अछा तरीका है वैसे अगर आप वीनेतर यूस और रूस करते हैं त तो आप लिने कर यूज कर सकते हैं चोथी पांचवी चीज ये रहेगी कि जैसे बर्सा बंद हो जाती है उसके बाद आप क्या करें कि अपने घर के जितने भी किड़की दरवाजे सारे खोल ले ताकि बाहर की जो शुद्द अबाय वह अंदर आ सके और उससे कमरे की नमी जो एक थैली लें उसमें थोड़ा सा नमक बांध करके इस पोटली बना करके कोने में रद दें नमक से एक तो मोश्चर कम हो जाता है दूसरी चीज जो हमको वाइरल इंफेक्शन या फंगस हो जाती है गीले कपड़ों की वज़ास से वह भी नहीं होती तो एक वह बहुत अच उस टाइम पर उसके बाद में कपड़ों को आयन कर लें कपड़ों को आयन करना बहुत अच्छा और बहुत ही कह सकते हैं कि बहुत ही फायदेमन तरीका है कपड़ों को आयन करने से यह काम आप विंटर में भी कर सकते हैं आयन करने से एक तो क्या होता है कि बच्चे के ऐसे वारिष के टाम पर थोड़ा थंड़ा माहोल रहता है तो बच्चों को ठंडी लग रही होती है उस्टाम पर अगर उसको आयन के पढ़ने को में तो थोड़ा वांम फील होता है राइट और कपड़ों में से मोश्यर निकल जाता है और आयन करके अगर आप अलमारी में अपने दूसरा एक और आप चीज का ध्यान रख सकते हैं कि जब आप कपड़े दोते हैं उसके बाद में अगर आपकी घर में वाशिंग मशीन है तो वाशिंग मशीन को अच्छे से दोई क्योंकि अगर ऐसे छोड़ देते हैं तो उसमें क्या रहता है थोड़ा इंफेक्शन आने तो एक टेबल स्पून विनेगर डालके भी उसे आप वाश कर सकते हैं बहुत अच्छा इफेक्ट आता है उसे दूसरा लाश्ट जो मेरा तरीका है दस्वा तरीका वह यह है कि आप जादा कपड़े इकटे ही ना होने दे आप डेली बेजिस पे अपने बच्चों के कपड दोते रहें और थोड़े थोड़े करके कपड़े दो जिससे कि आपको ज्यादा स्पेस मिलेगा कपड़े सुखाने के लिए इसी के साथ मैं अपना वीडियो आज एंड करती हूं और आपका कीम्ती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अगर आपको मेरा चैनल लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूलें